मैं बात करूंगा अपने एक और जैकपॉट मुकाबले की, और जब भी जैकपॉट मुकाबले की बात आती है आपको पता है कि हम लोग किस तरीके से क्लीन स्वीप करते हैं। कई बार हम लोग फर्स्ट इनिंग में ही क्लीन स्वीप कर लेते हैं। आपको पता होगा हमने कल की डेट में, यानी आज मैं वीडियो बना रहा हूँ तो आज की डेट में दो मैच हमने कवर किए थे, दोनों ही मैचेज में हमने अल्ट्रा क्लीन स्वीप किया। एक तो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, हमने dream11 में इन्वेस्टमेंट नहीं किया था। यहाँ पे आप हमारी टीम देख सकते हो। हमारी टीम का कॉम्बिनेशन कुछ इस तरीके का था कि हमने आसानी से विन किया। यहाँ पे जो कुलदीप यादव हैं इनको कम लोगों ने लिया था, लुंगी नगीडी को कुछ लोगों ने लिया था, कुछ ने नहीं लिया था। जैसा कि मेंबर्स ने इन्वेस्टमेंट किया था, हमने MyTeam11 में इन्वेस्टमेंट किया था। मोहम्मद सिराज को मैक्सिमम लोगों ने लिया था। इसके अलावा यहाँ पे श्रेयस अय्यर हमारी टीम में थे, बाकी कॉम्बिनेशन की वजह से हमने विन किया। कुछ लोगों की टीम में शुभम गिल भी होंगे तो बहुत ज़्यादा फ़र्क हमको उसका पड़ा नहीं, तो कॉम्बिनेशन की वजह से हम लोग विन करते हैं, हमारे मेंबर्स विन करते हैं। और इसके अलावा जो न्यूजीलैंड और पाकिस्तान का मैच था उसमें भी अल्ट्रा क्लीन स्वीप हुआ। तो इस मैच का प्रिडिक्शन देने के पहले कल की विनिंग मैं आपको दिखाता हूँ कैसे मेंबर्स हमारे विन करते हैं। स्क्रीन पे आपको हमारा Telegram Channel दिखाई दे रहा है, जिसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। ये हमारा नया Telegram Channel है जो कि हमको बनाना पड़ा because पुराने Telegram Channel पे dream11 के द्वारा स्ट्राइक दी गई थी, कॉपीराइट स्ट्राइक, जिसकी वजह से वो काम नहीं कर रहा है, जहाँ के हमारे तीस हज़ार के आसपास सब्सक्राइबर थे। और जो हमारा पुराना यूट्यूब चैनल था जिस पे डेढ़ लाख के आसपास हमारे सब्सक्राइबर थे, वो भी dream11 की कॉपीराइट स्ट्राइक वगैरह की वजह से या कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक जो कि यूट्यूब की तरफ से मेल आता है उसकी वजह से वो चैनल भी हमारा जा चुका है। तो अपने को उससे फ़र्क नहीं पड़ता है। हमारे जो है जितने भी मेंबर्स हैं हमारे, वो हमारे बंधे हुए मेंबर्स हैं। ज़्यादातर प्राइवेट वीडियो हमारे आते हैं जो कि अलग-अलग ग्रुप में हम लोग बना करके देते हैं। हमारे तेरह हज़ार से ज़्यादा मेंबर्स हैं जो कि पर्सनली हमसे टीम लेते हैं और बड़ी विनिंग करते हैं, जो कि वर्ल्ड कप आते आते पंद्रह हज़ार के आसपास या उससे ज़्यादा भी हो सकते हैं। Because मैं आपको बता दूं कि आईपीएल हुआ, वर्ल्ड कप हुआ, इसमें बहुत सारे लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो आप यहाँ पे ये मत समझना यहाँ तीन हज़ार सब्सक्राइबर हैं तो हमारे उतने ही मेंबर्स हैं। हमारे जो मेंबर्स हैं वो ज़्यादातर उनको प्राइवेट वीडियोस दिए जाते हैं और प्राइवेट Telegram Channel के थ्रू ही उनसे बात की जाती है। मेंबर्स की विनिंग की अगर मैं बात करूँ, यहाँ देख सकते हो छः हज़ार लगा करके इन्होंने पंद्रह हज़ार विन किया, आठ हज़ार का प्रॉफिट हुआ। इन्होंने दो हज़ार लगा करके चार हज़ार विन किया, ये इंडिया और साउथ अफ्रीका का मैच है। दस हज़ार लगा करके इन्होंने बीस हज़ार विन किया, पाँच हज़ार लगा करके आठ हज़ार विन किया। इन्होंने तीन दो लाख लगा करके तीन लाख बीस हज़ार विन किया। इन्होंने सात हज़ार लगा करके सोलह हज़ार विन किया। इन्होंने तीन हज़ार लगा करके पाँच हज़ार विन किया, तीन हज़ार लगा करके आठ हज़ार विन किया। तो ये तो एक एग्जाम्पल के तौर पे मैंने यहाँ पर दिया है। अभी फ़िलहाल तेरह हज़ार के आसपास हमारे पेड मेंबर्स हैं। तो अगर मैं सबकी विनिंग यहाँ पे शेयर करूँगा तो इतना टाइम मेरे पास नहीं है कि मैं सबकी विनिंग शेयर करूँ, और आपके पास भी इतना टाइम नहीं होगा कि टेलीग्राम पे केवल आप विनिंग ही देखते रहो। सैंतीस करोड़ के आसपास हमने फैंटेसी गेम से विन किया है। करोड़ों रुपए के लाइव विनिंग प्रूफ के वीडियो आपको हमारे पुराने चैनल पर मिल जाएंगे और नए चैनल पे भी मिलेंगे।
हमारे तीन चैनल है एक्चुअल में। जो मेन चैनल हमारा था वो कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक की वजह से वो अब काम नहीं कर रहा है, या तो मैं ये कह सकता हूँ कि वो अब डिलीट हो चुका है, जिसमें कि लगभग डेढ़ लाख सब्सक्राइबर थे, तो हमें उससे कोई फ़र्क पड़ता नहीं है। दूसरा चैनल जो हमारा है वो भी उसी ईमेल आईडी से था, तो वो भी हम ऑपरेट नहीं कर सकते, लेकिन उस पर लाइव विनिंग प्रूफ का वीडियो आपको मिल जाएगा। ये जो नई ईमेल आईडी से हमारे जो टेली जो यूट्यूब चैनल है वो आप देख सकते हो, उसमें कुछ हमने वीडियो डाले हैं। पुराना चैनल जब हमारा डिलीट हुआ डेढ़ लाख सब्सक्राइबर वाला, तो वहाँ पे वो सारे वीडियोज भी आपको नहीं देखने को मिलेंगे। तो जितने लोग हमको पहले से फॉलो कर रहे हैं उन्होंने हमारे करोड़ों रुपए की विनिंग देखी हुई है और सबको पता भी है। आप directly my team eleven dot com पर जाओगे, वहाँ पे सात करोड़ विनिंग में नंबर वन पे आपको अंकुर अग्रवाल यानी मेरा नाम दिखाई देगा, जो कि आज से तीन साल पहले की विनिंग है। आज की डेट में वहाँ बीस करोड़ से ज़्यादा हमने विनिंग केवल MyTeam11 से की है, बाकी dream11 से हमारी विनिंग हुई है। यहाँ बात कर लेते हैं इस मैच की। ये भी सेम उसी वेन्यू पे मैच हो रहा है, हेगली ओवल क्राइस्ट चर्च में। तो मेरे पास इतना टाइम नहीं कि मैं सारी चीज़ें लिख के लाऊं, मैं आपको उतनी चीज़ें समझा दूंगा जिससे कि आप एक अच्छी टीम बना करके विन कर सकते हो और कम टाइम में, टाइम भी मैं आपका कम लूँगा। यहाँ पे देख सकते हो सेम इसी वेन्यू पे इसके पहले टोटल चार मैच हो चुके हैं। अब यहाँ पे दो लीग स्टेज के मैच होंगे, टॉप टू टीम के बीच में फाइनल होगा। तो आप सभी को टॉप टू टीम के बारे में तो पता ही होगा, बांग्लादेश तो निकल जाएगी वैसे भी, और पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के बीच में ही फाइनल होना चाहिए। मैं आपको पॉइंट्स टेबल दिखाता हूँ, दोनों ही टॉप टू पे टीम रहेंगी। ये तो सीरीज स्टार्ट होने के पहले ही आपको पता होगा। दो मैच खेला है बांग्लादेश ने, दोनों ही हार के आ रही है। अब यहाँ पे देख सकते हो एक न्यूजीलैंड ने पाकिस्तान को हराया है, एक पाकिस्तान ने न्यूजीलैंड को हराया है, यानी बहुत ही कांटे की टक्कर आपको देखने को मिलेगी इन दोनों टीम के बीच में। और मैच जो हो रहा है वो एक्चुअल में हो रहा है न्यूजीलैंड में, तो न्यूजीलैंड के जीतने के ज़्यादा चांसेज है और इस मैच को तो न्यूजीलैंड जीतेगी ही जीतेगी। अब यहाँ पे स्कोर देखो बहुत ज़्यादा नहीं बनते हैं। पहले मैच में पाकिस्तान ने भले ही 167 बनाया, जो कि बांग्लादेश कमज़ोर टीम के अगेंस्ट में था। अगर यहाँ पे न्यूजीलैंड की पहले बैटिंग आती है तो बांग्लादेश के अगेंस्ट में एक बार फिर से न्यूजीलैंड बड़ा स्कोर खड़ा कर सकती है 160 के ऊपर का। लेकिन जनरली यहाँ पे 130, 140, 150 के आसपास ही स्कोर बन रहा है और सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ही ज़्यादातर मैच जीत रही है। लास्ट के तीन मैच आप देख सकते हो सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने जीता है चार में से। पहला मैच चूँकि पाकिस्तान मजबूत टीम थी, उन्होंने 167 बनाया था तो उसको चेस नहीं कर पाई बांग्लादेश। सेम यही होता हुआ आपको दिखाई देगा। अगर यहाँ पे न्यूजीलैंड की टीम पहले बैटिंग करेगी तो भी जीतेगी, सेकंड बैटिंग करेगी तो भी जीतेगी। अभी तो प्रिडिक्शन मेरा यही कहता है। वैसे क्रिकेट में उलट फेर बहुत सारे होते हैं। आपने एशिया कप में देखा कि इंडिया की टीम को पाकिस्तान की टीम को श्रीलंका की टीम ने हरा दिया था, जो कि हमने सोचा भी नहीं था। और वो चीज़ें होती हैं इंटरनेशनल गेम में। अगर ऐसा ना हो तो फिर क्रिकेट का मतलब क्या रह जाएगा, अगर आपको पहले से सारी चीज़ें पता होंगी तो। जल्दी से dream11 Team के बारे में बात कर लेते हैं। जैसे मैंने बोला कि यहाँ पे चार मैच खेले गए, तीन सेकंड बैटिंग एक फर्स्ट बैटिंग ने जीता है। हो सकता है इस मैच में न्यूजीलैंड पहले बैटिंग करे तो जीत भी जाएगी। पेसर स्पिनर की बात मैं कर लेता हूँ। टोटल जो विकेट्स गिरे हैं इन चार मैचेज में, इस सीरीज में, इस वेन्यू पे उसमें से सत्रह विकेट स्पिनर ने लिए हैं और छब्बीस विकेट पेसर ने लिए हैं। अब आपको ये बात क्लियर हो गई कि पेसर ने थोड़े ज़्यादा विकेट लिए हैं, नौ विकेट ज़्यादा लिए हैं, लेकिन स्पिनर भी पीछे नहीं है। जैसे कि आपने आज वाले मैच में देखा होगा, अगर आप वीडियो कल देख रहे हो जिस दिन मैच है तो कल वाले मैच में आपने देखा होगा न्यूजीलैंड और पाकिस्तान वाले में, उसमें ज़्यादातर विकेट्स आपने देखा कि ब्रेसवेल ने लिए विकेट, एंड इसके अलावा आपने देखा कि सेंचनर ने विकेट लिए, सोडी ने विकेट लिए। उसके अलावा जो स्विंग कराते हैं ज़्यादा, अगर मैं टीम सऊदी की बात करूँ, उनको विकेट मिला, लेकिन जो मेन पेसर्स थे उनको ज़्यादा विकेट्स नहीं मिले। तो ऐसा ही आपको देखने को मिल सकता है। और सेकंड इनिंग में आपने देखा सदाब खान को एक विकेट मिला, तो स्पिनर्स यहाँ पे हावी हो सकते हैं। और बांग्लादेश स्पिनर्स के लिए जाना जाता है, अच्छे खासे स्पिनर्स हैं उनके पास। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं कि किस तरीके से आपको प्लेइंग एलेवन देखने को मिलेगी, कौन से प्लेयर आपको लेने चाहिए। सबसे पहले न्यूजीलैंड की बात कर लेते हैं जो कि मजबूत टीम है। अब यहाँ पे देखो, तीन में से दो मैच में फ्लॉप रहे हैं फिन एलन, तेरह बनाया, सोलह बनाया, लेकिन लास्ट मैच में बासठ बनाया। हिट एंड मिस वाले प्लेयर हैं। मैं इनको अभी भी अपनी टीम में नहीं लेने वाला हूँ, आप चाहो तो ले सकते हो। बांग्लादेश के अगेंस्ट में ये बड़ी पारी खेल सकते हैं, लेकिन सामने वाली टीम में इनके लिए खतरा है, वो मैं आपको बताऊंगा। हो सकता है जल्दी इनको आउट कर दे। इसके अलावा कॉनवे को आपको लेना है, तीनों मैच में अच्छा परफॉर्मेंस किया, छत्तीस बनाया, सत्तर बनाया, उनचास बनाया। सी वी सी की अच्छी चॉइस है आपके लिए। केन विलियमसन इंपॉर्टेंट है, इकतीस, तीस और नौ की इनिंग के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। पहले बैटिंग आती है तो भी रहेंगे, सेकंड बैटिंग आती है तो भी रहेंगे। मैं एक चीज़ और आपको ये बता दूँ, अगर बांग्लादेश की पहले बैटिंग आती है उस केस में हो सकता है जल्दी ऑल आउट हो जाए, फिर न्यूजीलैंड की सेकंड बैटिंग आएगी तो वो जल्दी चेस कर सकती है। उस केस में यहाँ पे फिन एलन भी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, जैसा कि आज के मैच में हुआ, नौ विकेट से मैच को जीता था न्यूजीलैंड की टीम ने, जिसमें कि एक विकेट मात्र गिरा था, बाकी इन्होंने चेस कर लिया था। सेम वही होता हुआ दिखाई देगा। उस केस में आपको यहाँ पे टॉप थ्री लेकर के चलना है। अदरवाइज अगर यहाँ पे पहले बैटिंग आती है न्यूजीलैंड की तो ग्लेन फिलिप्स आपकी टीम में होने चाहिए, जो कि पार्ट टाइम बॉलिंग भी कराते हैं, विकेट कभी भी ले सकते हैं। अठारह तेईस की इनिंग के लिए लास्ट मैच में इनकी बैटिंग नहीं आई। इसके अलावा मार्क चैपमैन की बात करें तो इन इनकी पहले मैच में बैटिंग आई थी, बत्तीस काफ़ी तेज़ बनाया था, लेकिन दोनों मैच में लास्ट के इनकी बैटिंग नहीं आई, तो बैटिंग आ सकती है। अब यहाँ पे ये तीन बैट्समैन आपको लेके चलने हैं। अब यहाँ पे आप अगर आप चाहो तो ग्लेन फिलिप्स की जगह पे आप यहाँ पे आसानी से ले सकते हो फिन एलन को। सेकंड बैटिंग आती है तो लेना ही लेना। अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट बॉलर्स हैं जिनको आपको बिल्कुल लेना है, जो कि चार ओवर बॉलिंग करेंगे। टीम सऊदी लगातार विकेट्स पहले में एक, दोनों में दो दो विकेट लेकर के आ रहे हैं, पाँच विकेट ले चुके हैं तीन मैच में, इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके लिए। इस सोडी इस पिच पे इंपॉर्टेंट रहेंगे, अच्छे खासे विकेट ले सकते हैं। लास्ट मैच में दो विकेट लिया, लास्ट में एक लिया, उसके पहले दो लिया, उसके पहले मिला नहीं था विकेट। सेंचनर इंपॉर्टेंट एक बार फिर से रहेंगे, ब्रेसवेल भी इंपॉर्टेंट रहेंगे, तो इन दोनों को आप नहीं मिस कर सकते हो। दोनों ही तीन से चार ओवर बॉलिंग करेंगे और ब्रेसवेल तो बहुत शानदार बॉलिंग कर रहे हैं। दो दो विकेट दोनों मैच में लिया लास्ट के दो मैच में। पहले मैच में एक ही ओवर बॉलिंग की थी इन्होंने। सेंचनर पहला दो मैच खेला नहीं था, लास्ट मैच खेला और दो विकेट इन्होंने लिया। तो राइट हैंड बैट्समैन के अगेंस्ट ये काफ़ी अच्छा कर सकते हैं, लेफ्ट आर्म स्पिनर है।
तो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। इतने प्लेयर आपको लेकर के चलने हैं। एक डिफरेंशियल पिक टिकनर है, आप चाहो तो उनको ले सकते हो। ट्रेंट बोल्ट लास्ट मैच नहीं खेले थे, खेलते हैं तो ये तो आपको लेना ही है। सोडी की जगह पे उनको आप ले लेना या तो फिर ब्रेसवेल की जगह पे ले लेना। और यहाँ पे टिकनर भी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं आपके लिए, बांग्लादेश के अगेंस्ट ये भी विकेट ले सकते हैं। अब यहाँ पे चूँकि स्पिनर को ज़्यादा मदद मिल रही है इसलिए मैंने तीनों ही स्पिनर को अपनी टीम में रखा हुआ है। लेकिन एक चीज़ और आपको याद रखना है, एशियन टीम्स स्पिनर्स को बहुत अच्छा खेलती है, जैसे कि बांग्लादेश की टीम स्पिनर्स को बहुत अच्छा खेलती है, ये चीज़ माइंड में रखना है। और ब्रेसवेल का ओवर कभी भी काटा जा सकता है, पहले मैच में एक ओवर किया था। अगर यहाँ पे ट्रेंट बोल्ट की वापसी होती है टिकनर की जगह पे या किसी की भी जगह पे, तो उनको आपको लेना है, ब्रेसवेल को हटा के या तो इस सोडी को हटा करके। लेकिन इस सोडी लगातार चार ओवर करा रहे हैं लास्ट के दो मैच से, तो आपके लिए ये तो इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। अब यहाँ पे बांग्लादेश की बात कर लेते हैं कि इनकी तरफ से आपको किसको लेना चाहिए। यहाँ से साकिब अल हसन तो आपके लिए डिफ़ॉल्ट पिक हमेशा रहते हैं, भले ही लास्ट मैच खेला था कुछ कर नहीं पाए थे, पहला मैच नहीं खेला था, सोलह रन बनाया, विकेट नहीं मिला था। इसके अलावा इनकी टीम की तरफ से कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं जो कि आपको लेने हैं, जैसे कि यहाँ पे नजमुल हुसैन संतो को आप अपनी टीम में ले सकते हो, इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, बट फिलहाल मैं इनको नहीं ले रहा हूँ। न्यूजीलैंड के सामने हो सकता है ना टिके, लास्ट मैच में तैंतीस बनाया, पहला मैच नहीं खेला था। इसके अलावा यहाँ पे आफिफ हुसैन इंपॉर्टेंट है, दोनों मैच पच्चीस चौबीस की इनिंग के लिए। पार्ट टाइम बॉलिंग कई बार कराते हैं, इस मैच में करा सकते हैं, वैसे अभी तक नहीं कराया है। वाई अली की बात करूँ तो काफ़ी नीचे आते हैं, बयालीस बनाया, लास्ट मैच में सात रन बनाया और नंबर छः पे बैटिंग करने आते हैं, तो इनको लेने का कोई मतलब नहीं बनता है, इनको आप ट्राई कर सकते हो जो कि ओपनिंग करने आते हैं और काफ़ी हार्ड हिटिंग बैट्समैन है, तो आप इनको ले सकते हो अपनी टीम में। यहाँ से अगर मैं बात करूँ, मेहंदी हसन मिराज ओपनिंग करने आते हैं, प्लस दो से तीन ओवर चार ओवर बॉलिंग करा सकते हैं, आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। लास्ट के दो मैच से दो दो ओवर ही करा रहे हैं, तो इनको आपको लेना चाहिए अपनी टीम में। मुसद्दक हुसैन एक शानदार प्लेयर है, बट ये कुछ खास नहीं कर पा रहे हैं, इनको भी दो दो ओवर मिल रहा है, तो इन दोनों में दो दो ओवर डिवाइड हो रहा है। मुसद्दक हुसैन की अगर मैं बात करूँ तो नंबर पाँच में बैटिंग करते करने आते हैं, लेकिन मेहंदी हसन मिराज ओपनिंग करने आते हैं, तो आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। आते हैं बॉलिंग सेक्शन की तरफ। यहाँ पे मुस्तफ़िजुर रहमान बहुत शानदार प्लेयर है, जिनको कुछ भी इंट्रोडक्शन के मोहताज नहीं है, आपको पता है इनके बारे में, बट इनको विकेट नहीं मिल रहा है। लास्ट मैच तो ये खेले भी नहीं थे और इनको विकेट भी नहीं मिला। जो मैच इन्होंने खेला था, एक मैच खेला था, उसमें इनको विकेट नहीं मिला था। अगर खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तस्कीन अहमद को विकेट मिल रहा है, पहले में दो लिया, लास्ट में इनको भी विकेट नहीं मिला था, तो आप इनको अपनी टीम में ज़रूर ट्राई कर सकते हो, एक अच्छे प्लेयर है। यहाँ पे शरीफुल इस्लाम करके एक प्लेयर आपको दिखाई देंगे, इनको एक विकेट मिला था लास्ट मैच में, तो एज ए डिफरेंशियल पिक इनको ट्राई कर, कर सकते हो आप। एंड इसके अलावा यहाँ पे नसूम अहमद करके इनके स्क्वाड में एक प्लेयर है, जिनके बारे में मैंने आपको बताया था कि अगर वो खेलते हैं तो इम्पोर्टेंट हो सकते हैं। यहाँ पे ये दिख रहे हैं क्योंकि ये लेफ्ट आर्म स्पिनर है और राइट हैंड बैट्समैन जैसे कि आपको फिन एलन दिख रहे हैं, उनको जल्दी आउट कर सकते हैं ये। और Finn Allen hit and miss वाले प्लेयर है, इनकी बॉलिंग को खेलना उनके लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट रहेगा। जैसे कि आरोन फिंच को प्रॉब्लम होती है, वैसे ही इनको भी प्रॉब्लम होती है। और लेफ्ट आर्म स्पिनर हमेशा राइट हैंड बैट्समैन को जल्दी आउट कर सकता है, जैसे कि यहाँ पे सेंचनर आपको दिख रहे हैं। सेंचनर की बात की जाए तो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स हैं वो, लेकिन फिर भी लेफ्ट हैंड से ही बॉलिंग करते हैं, तो इंपॉर्टेंट रहेंगे वो भी, जैसा मैंने लिया है अपनी टीम में। तो इस तरीके से टीम बन के तैयार हुई है। मैंने आपको सारे डिफरेंशियल पिक बता दिए यहाँ पे। एंड कैप्टन वाइस कैप्टन के जहाँ तक सवाल है, कॉनवे काफ़ी कंसिस्टेंसी के साथ बैटिंग कर रहे हैं, विकेट कीपिंग कर रहे हैं, वहाँ से ही पॉइंट देंगे। प्लस यहाँ पे साकिब अल हसन हमेशा कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस है, इनको भी सी वी सी बना सकते हो, बॉलिंग बैटिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं। तीन ओवर लास्ट मैच में किया था, वैसे ये चार ओवर कराते हैं हर मैच में। स्पिनर्स को मदद कर रही है पिच, इंपॉर्टेंट हो सकते हैं आपके लिए। एंड इसके अलावा यहाँ पे कॉनवे हैं जैसा मैंने आपको बताया। एंड इसके अलावा और कोई भी मेरे प्लेयर नहीं दिख रहा है। एक अगर टीम सऊदी की पहले न्यूजीलैंड की बॉलिंग आती है, इनको वाइस कैप्टन कर सकते हो, कैप्टन इनको वाइस कैप्टन इनको कर सकते हो, जो कि लगातार विकेट्स ले रहे हैं। अगर मैं टीम सऊदी की बात करूं तो लास्ट मैच में भी इन्होंने शानदार बॉलिंग की थी और लगातार चार ओवर कर रहे हैं, तीनों मैच में चार ओवर बॉलिंग की है, लास्ट के दो मैच से दो विकेट ले रहे हैं। पहले मैच में इनको एक विकेट मिला था। अब बात करते हैं पेड मेंबरशिप की, तो हमारा एकमात्र Whatsapp नंबर यही है nine one four zero two double three four seven four. हमारे बंधे हुए मेंबर्स हैं, हमारे ओल्ड मेंबर्स हैं, वो ज़्यादातर पैकेज को अपग्रेड करवाते हैं। हमको नए मेंबर्स की या पुराने मेंबर्स की भी हमको कोई वैसी ज़रूरत नहीं है, बिकॉज मैं ऑलरेडी सेटल्ड हूँ, चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ, और जब मैं स्टूडेंट लाइफ में था उसी समय मैंने फैंटेसी गेम खेलना स्टार्ट किया था। तो हमारा चार्ज मार्केट में सबसे ज़्यादा हाई है, बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स हमसे जुड़े हुए हैं, तो उनके लिए वो पेमेंट करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। पैकेज अनाउंस करने के पहले ही वो आगे आने वाले दो तीन सीरीज़ के पैकेज ऑलरेडी हमसे परचेज कर चुके होते हैं। जैसे कि हमने कबड्डी का पैकेज लॉन्च नहीं किया था, लेकिन बहुत सारे हमारे पुराने मेंबर्स ने पूछ करके, क्योंकि उन्होंने पिछले साल की या पहले की कबड्डी की भी हमारी विनिंग देखी हुई है। बिग बैश अभी हमने अनाउंस नहीं किया है, विमेंस बिग बैश इसी अक्टूबर में स्टार्ट हो रहा है, उसका भी पैकेज लोगों ने पहले से ही ले लिया है। तो उनको इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि हमारा चार्ज कितना है, उनको इस चीज़ से फ़र्क पड़ता है कि उनके पास अगर एक लाख, दो लाख, दस हज़ार, बीस हज़ार, तीस हज़ार जो भी कैपिटल है वो उनकी लॉस में नहीं जानी चाहिए। उनको पता है कि अगर फैंटेसी गेम में विन करना है तो Saga Flashback के अलावा उनको कोई भी विन नहीं करवा सकता है। विन आप खुद से भी टीम बना करके कर सकते हो, लेकिन उस पैसे को कैसे मैनेज करना है, कैसे बचाना है, कैसे किस मैच में कौन कितना इन्वेस्टमेंट करना है, ये आपको खुद से समझ में नहीं आने वाला है। टीम बनाने सभी को आती है, लेकिन पैसे को कैसे बचाना है ये आपको नहीं आता है, ये हम आपको बताते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो मेंबरशिप सारे स्पॉट वर्ल्ड कप के ऑलरेडी फुल हो चुके हैं और हमने चार्ज भी इंक्रीज कर दिया है। अब आप जो नए मेंबर्स हैं, कम चांस है कि वो मेंबरशिप हमसे ले पाएंगे। लेकिन जो पुराने मेंबर्स हैं वो लगभग 99% लोगों ने अपग्रेड करवा लिया है। तो अगर नए मेंबर्स चाहते हैं तो आप मैसेज करके हमसे पूछ सकते हो। इस पर हमारा चार्ज इंक्रीज हो चुका है, जो डिस्काउंट हम दे रहे थे पुराने मेंबर्स को वो भी अब नहीं दिया जा रहा है। तो बहुत ही लिमिटेड लोगों को हमने मेंबरशिप दी है इस बार, ताकि हमारी टीम वगैरह लीक ना हो। और लीक करने वालों को तो हम हर सीरीज़ में लॉस करवाते हैं, जिनके कि आप वीडियोज भी देख सकते हैं यूट्यूब पे। तो ऐसे लोगों को हमेशा लॉस करवाया जाता है। जो ऑनेस्ट रहते हैं उनको बड़ा विन करवाया जाता है। आपको हमारे रूल्स को फॉलो करना होता है। आपको फैंटेसी गेम में विन करने से कोई भी नहीं रोक सकता है। तो आप सभी का ऑल the best आने वाले मैचेज के लिए।